नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका RAKSHAM TECH में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे best CCTV camera for main gate. Entrance gate हो या फिर एग्जिट गेट या फिर आपके घर का गेट हो या किसी ऑफिस का गेट, मॉल का गेट हो या फिर किसी भी तरह का जो है main gate जो होता है, उसके लिए best CCTV camera क्या होगा, इन सब के बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, लोकेशन डिसाइड करती है कि वहाँ पर सबसे बेटर camera कौन सा रहेगा। जब हम लोकेशन के हिसाब से cctv कैमरे का इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली हमें रिजल्ट भी बहुत ही अच्छे मिलते हैं। फ्रेंड्स, main gate का cctv camera बहुत मायने रखता है, ये बात आप अच्छे से समझते हैं। फ्रेंड्स, जब हम main gate का camera हमें अच्छी आउटपुट नहीं दे पाता है तो हमें जो है बेटर रिजल्ट नहीं मिल पाते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स main gate पे लाइट इफेक्ट जो है वो बार-बार चेंज होता रहता है। कभी उसे लाइट जो है ज़्यादा मिलती है, कभी उसे लाइट कम मिलती है, तो दोनों ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती हैं उस टाइम पे। जब ज़्यादा लाइट इफेक्ट होता है तो reflection की वजह से जो है ऑब्जेक्ट जो है हमें अच्छे से पहचान में नहीं आ पाता है, और जब लाइट कम होती है तो डेफिनेटली हमें जो है चीज़ें साफ तौर पे दिखाई नहीं दे पाती हैं। इसलिए नॉर्मल cctv camera ऐसी जो कंडीशन है, ऐसी लोकेशन जो है उस पर ठीक से वर्क नहीं कर पाता है और हमें काफ़ी सारी परेशानियां आती हैं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा cctv camera बताऊंगा जिसका इस्तेमाल अगर आप करेंगे main gate पर तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी सोल्व हो जाएगी और ये cctv camera आपकी बजट से बाहर भी नहीं होंगे। फ्रेंड्स, आपको नॉर्मल cctv camera use ना करते हुए main gate पर आपको W D R based CCTV camera इस्तेमाल करना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ डब्ल्यू डी आर का मतलब है वाइड डायनामिक रेंज। जब आप W D R based CCTV camera purchase करने जाएं तो उस वक्त आपको ध्यान रखना है कि दो तरह के W D R based CCTV camera होते हैं। एक होता है ट्रू डब्ल्यू डी आर और एक होता है डी डब्ल्यू डी आर यानी कि digital W D R. Friends, आपको यहाँ पर ट्रू जो है W D R C C T V camera अपने main gate पर यूज़ करना है। फ्रेंड्स, जब आप true W D R based CCTV camera अपने main gate पे इस्तेमाल करेंगे उस कंडीशन में जो है बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स जो है मिलेंगे। फ्रेंड्स, आपको मैं एक बात क्लियर कर देता हूं कि हर एक CCTV camera W D R based technology के साथ नहीं आता है। आपको ये चीज़ें जो हैं कंफर्म करनी पड़ेंगी अपना cctv camera purchase करने से पहले। और अगर W D R based CCTV camera आप परचेज करते भी हैं तो आपको ये भी कंफर्म करना पड़ेगा क्या वो true W D R based CCTV camera है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ जो है D W D R C C T V camera नहीं परचेज करना है, यानी कि डिजिटल डब्ल्यू डी आर वाला नहीं परचेज करना है, ट्रू वाला करना है। Friends, true W D R base C C T V camera light effect के साथ एक अच्छे से कॉन्फ़िगर कर पाते हैं और आपको बेटर जो है वीडियो क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि reflection की वजह से आपकी वीडियो क्वालिटी ख़राब नहीं होती है। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करना और हमारे चैनल RAKSHAM TECH को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.